नमस्कार, मैं आपके साथ प्राची पांडे, ग्रामीण न्यूज़ देख रहे हैं आप। दोस्तों, आप सब ने शादी ब्याह में बांस के सामानों की महत्वता के बारे में ज़रूर सुना होगा। आपको पता होगा कि कैसे भारतीय संस्कृति में और ख़ास तौर से हमारे हिंदू धर्म में बांस के सामानों का इस्तेमाल होता है। हर शुभ या अशुभ मौके पर बांस का इस्तेमाल किया जाता है, बांस के सामानों का इस्तेमाल किया जाता है, चाहे वो बच्चे के जन्म का मौका हो, शादी ब्याह का मौका हो, या फिर कह सकते हैं कि जीवन की जो अंतिम यात्रा होती है वो भी बांस की अर्थी पर ही होती है। तो अब क्योंकि बांस इतना महत्वपूर्ण है, हमारी संस्कृति का हिस्सा रहा है, तो ऐसे में रक्षाबंधन के पर्व पर बांस का इस्तेमाल नहीं होता है। लेकिन अब जो है वो हम आपको एक ऐसी चीज़ दिखाने वाले हैं जिसको देख करके आप भी बहुत खुश होंगे, क्योंकि अब जो है वो बांस का इस्तेमाल रक्षाबंधन के पर्व पर भी किया जाएगा। बांस की राखियां बनाई जा रही हैं। यहाँ फ़िलहाल हम जहाँ पर मौजूद हैं, मैं आपको बता दूं दोस्तों कि यहाँ पर ये जो तमाम महिलाएं हैं, ये सभी लोग जो है इस बार बांस की राखियां बनाएंगी। और ये जो बांस की राखियां हैं ये गोरखपुर के मार्केट में, ना केवल गोरखपुर के मार्केट में बल्कि अलग अलग जगहों पर भेजी भी जा रही हैं, एक्सपोर्ट भी की जा रही हैं। और इस बार क्योंकि इस बार स्वदेशी राखियों का ट्रेंड जो है वो देखने को मिल रहा है, तो इसलिए जो है अलग अलग तरह की राखियाँ हमने आपको दिखाया कि टेराकोटा की राखियाँ, टेराकोटा की जो मिट्टी होती है उसकी राखियाँ बनाई जा रही हैं और बांस की भी जो है वो राखियाँ बनाई जा रही हैं। तो आइए बांस की राखी के बारे में जानते हैं, समझते हैं कि आखिर इस राखी को बनाने में कितना वक्त लगता है, कैसे ये लोग बनाती हैं, ट्रेनिंग कैसे मिली, ये सब कुछ। शुरुआत आपसे करते हैं। क्या नाम है आपका?
श्रीमती बिंदु देवी।
आ, बिंदु जी, ये बताएं कि ये जो राखियाँ आप बना रही हैं, ये आपने इसके इसकी कोई ट्रेनिंग ली है या फिर कोई सिखाया है आपको?
नहीं मैडम जी, इसको सीखी नहीं थे।
अच्छा,
इसको अपने दिमाग से बनाए हैं।
क्या आप लोग अपने मन से बना रहे हैं? ये देखिए, ये आ, बहुत सारी छोटी छोटी जो है वो ये राखी राखियों के लिए ही बना रखा है ना।
जी।
अच्छा, ये देखिए छोटे छोटे से, इसको अभी इन्होंने चिपकाने के लिए रखा है, मैं छूऊंगी नहीं इसको। लेकिन ये देखिए, ये सारी चीज़ें जो हैं वो इन्होंने बना करके रख दी हैं। ये शायद एक छोटी सी राखी बन करके तैयार भी है, मैं आपको दिखा दूँ।
यहाँ पे तैयार है।
ये बहुत प्यारी सी राखी है, देखिए कितनी क्यूट सी लग रही है। ये सा ये भी राखी जो है ये बांस की बनी है। इसको देख के आपको कैसा लग रहा है आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा दोस्तों। फिलहाल ये देखिए, ये एक और राखी आपको नज़र आ रही है।
ये भी राखी जो है वो बांस की बनी हुई है। बहुत खूबसूरती से जो है वो ये राखियाँ यहाँ पर बन रही हैं और बहुत सारी महिलाएं हमारे साथ जुड़ी हैं। फिलहाल आपसे ही सवाल है हमारा कि ये आपकी अपनी क्रिएटिविटी है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन आइडिया कैसे आया? मतलब
आइडिया जैसे डेफो साहब एक बार इसके पहले दस दिन के पहले वहाँ से बोले थे कि हमको राखी चाहिएगा, तो हम सोचे हम बनाए नहीं हैं लेकिन तो कैसे बनाएंगे।
हम्म हम्म अच्छा जी
तो जो सर जी बता रहे थे इसके पहले साल भर के पहले हम सीखे थे नाव, गुलदस्ता, प्लेट, ज्वेलरी, आ, मतलब cup, pen star, mobile star, यही सब सीखे थे।
हम्म जी हाँ हम्म जी जी हम्म
आज जब डेफो साहब बोले तो हम उसी सर जी से पूछे हैं मोबाइल से, तो मोबाइल पर एक मतलब एक वीडियो करके भेजे हैं, वही देखे हैं।
जी अच्छा, और वो उसी से आपने सीख लिया।
हाँ, उसी से अपने डिज़ाइन हम बनाए हैं सब।
अरे वाह! तो ये कि देखिए इन्होंने जो है वो खुद से ये थोड़ा सा आइडिया यूट्यूब से लिया होगा और उसके बाद इन्होंने जो है वो खुद से ये राखियाँ बनानी शुरू कर दी। अच्छा, इस काम से ये जो तमाम लोग जुड़े हुए हैं, ये लोग कब से जुड़े हैं आपसे?
पाँच मतलब
अरे महीने तो साल भर से तो जुड़ते ही हैं।
नहीं नहीं जैसे बीस जनी तो पहले से हैं, लेकिन पाँच जनी देख देख करके सीख रही हैं।
अच्छा, देख देख के आए। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी बात है। इसमें कुछ
तो सब मिला करके तीस लोग हैं इस समय।
अच्छा, कितने?
जी तीस लोग जी।
तीस लोग हैं। देखिए तीस लोग हैं यहाँ पर और कहा जा सकता है कि इन तमाम जो तीस लोग हैं इनको रोज़गार का एक साधन भी मिल गया और कहीं ना कहीं हमारी जो भारतीय संस्कृति है उसको भी बढ़ावा मिल रहा है। आपका क्या नाम है माता जी?
शीला जी।
आ, कब से कर रही हैं आप ये वाला काम?
ये काम हम लोग साल भर से कर रहे हैं।
अच्छा, बांस के महत्व के बारे में हमारे दर्शकों को बताइए थोड़ा।
हाँ, वो भी अच्छा है, बांस के महत्व के लिए हम लोग कर रहे हैं, अपने रोजी रोज़गार के लिए कर रहे हैं कि हम लोग को भी रोजी रोज़गार चलेगा, हम लोग काम करेंगे ही, हमारे भी बच्चे रहेंगे अच्छे से, इसीलिए हम लोग काम करते हैं, अच्छा भी लगता है।
बिल्कुल बिल्कुल जी। हम्म अच्छा, इसके पहले भी आप बांस की कुछ चीज़ें बनाती थी?
हाँ जी।
अच्छा, क्या क्या बनाती थी?
और डाल बनाते थे, सुपेला बनाते हैं, बेना बनाते हैं और जो है दौरी उरी बना देते हैं, बसेटा उसेटा जो हम लोग को
अच्छा। हम्म जी
छठ पूजा के लिए चंगेरी आता है मैडम जी।
आ जाता है वही काम करते हैं हम लोग।
जी जी मैं आपको बता दूं दोस्तों कि पहले जो है वो अभी कुछ साल पहले तक जो है छठ पूजा हुई या शादी ब्याह का जब वक्त आता था उस वक्त ही जो है वो बांस के सामान बिकते थे।
हाँ।
लेकिन अब अगर हम देखें तो अब ये बांस का जो ट्रेंड है वो लगातार बढ़ता जा रहा है। अलग अलग तरह के उत्पाद जो है वो बांस के बनाए जा रहे हैं, अलग अलग तरह के प्रोडक्ट्स। आप देखिए यहाँ पर ये नाव बनाई गई है, ये कितनी प्यारी सी नाव बनाई गई है।
एक गुलदस्ता भी बना है मैडम जी।
गुलदस्ता भी बतानी है, गुलदस्ता आप लेकर के आ जाइए ताकि हम अपने दर्शकों को दिखा सकें।
वो ले देबू अम्मा हवा वाला भी।
अच्छा, एक सवाल है हमारा आपसे, क्योंकि आपने हमें बताया कि आप दाल भी बनाती थी, ये सारी चीज़ें बनाती थी, तो उस वक्त तो बिक्री उतनी होती नहीं होगी?
होती था वो भी।
उस समय होती
हाँ, तो वो समय समय से होता था, समय समय से।
समय समय से।
जैसे हो गया कि रक्षाबंधन का समय आ गया तो समय से हम लोग काम करते हैं।
जी।
जब समय निकल जाएगा तो फिर ये हट जाएगा।
उसके बाद फिर आप लोग क्या बनाएंगे?
तो जो हम लोग को मिलेगा, पेन स्टार मिलेगा, एक गुलदस्ता मिलेगा, और जहाँ नाई मिलेगा, जो बोलेंगे प्लेट मिलेगा, जो जो बोलेंगे वही वही बना कर देंगे।
अच्छा। जी जी जी, वो आप लोग बनाएंगे।
हाँ, वही लोग बना कर देंगे।
अच्छा, इससे अगर रोज़गार के तौर पर मैं आपसे पूछूं तो कितना मुनाफा हो जाता होगा आपको?
आप जितना काम करेंगे उतना मुनाफा मिलता है।
अच्छा, क्या मतलब पद्धति क्या है, किस हिसाब से आप लोगों को पे रेट दिया जाता है?
हाँ, तो जितना जैसे जैसे बिकेगा वैसे वैसे मिलेगा हम लोग को, और ज़्यादा तो मिलेगा नहीं।
अच्छा अच्छा।
मानो ज़्यादा तो मिलेगा नहीं, जितना रोजगार रहेगा वही रोजगार का काम करेंगे।
अच्छा, ठीक है, समझ गई मैं आपको।
और हाँ, वो
आ, आपका क्या नाम है बच्चे?
रंजू।
रंजू जी, आप पढ़ाई करती हैं?
जी।
अच्छा, पढ़ाई के साथ साथ ही वाला काम कर रही हैं?
जी।
आपको पसंद है ये?
जी।
अरे सब में जी ही बोलेंगे, कुछ और भी तो बोलिए।
पसंद है।
पसंद है आपको, चलिए ठीक है। अच्छा, क्या क्या बना लेती हैं आप?
रक्षाबंधन, गुलदस्ता, नाई, पेन स्टार और और इतना ही।
अच्छा। हम्म। अच्छा, और सिखाया किसने आपको?
सर।
सर ने सिखाया। अच्छा, कोई सर भी आते हैं सिखाने के लिए?
जैसे इसके पहले सर जी आए थे तो
हाँ।
अच्छा अच्छा,
सिखा करके चले गए। अभी राखी वाला जो सिस्टम आया है इसको हम सिखा रहे हैं।
इसको आप सिखा रही हैं, ठीक है।
जी मैडम जी।
आप भी कुछ कहेंगे? क्या नाम है आपका?
और हम
शर्मा रही हैं?
नहीं।
अच्छा अच्छा, नाम बताइए, कोई बात नहीं।
अनामिका नाम है मेरा।
अनामिका जी हैं, बहुत अच्छी बात है आप ये काम कर रही हैं और कई लोगों के हाथ में जो है वो हुनर है। ये देखिए, ये एक गुलदस्ता है, राइट? ये गुलदस्ता है ना?
है रेडी, पहले पहले सीखे थे वहाँ से पे, तो ये हमसे बिगड़ गया था।
अच्छा
जैसे जब कोई आदमी जब
अच्छा, ये आपके हिसाब से बिगड़ा हुआ है, हमारे हिसाब से बिल्कुल ठीक है।
हमारे हिसाब से बिगड़ गया था, इसीलिए हम इसको फेंक दिए।
<laughs> ये ये कहाँ से बिगड़ा है मुझे बताइए ज़रा।
ये यहाँ से टेढ़ा हो गया मैडम जी, यहाँ से। आ इसको बहुत सुंदर लगता है, जब बन जाता है तो बहुत सुंदर लगता
देखिए, इतनी इतनी छोटी सी चीज़ दिखा रही हैं ये हमें कि यहाँ से थोड़ा टेढ़ा हो गया है। मतलब इतनी फिनिशिंग है इन लोगों के हाथ में कि जो चीज़ हम नोटिस भी नहीं कर पा रहे हैं उस चीज़ को ये कह रहे हैं कि मतलब ये अच्छे से नहीं बना है। तो फिनिशिंग जो है वो इन सब लोगों के हाथ में बहुत अच्छी है। हमारे साथ कुछ युवा बच्चियां भी जुड़ी हैं। क्या नाम है आपका?
काजल।
काजल जी, कब से कर रही हैं आप ये काम?
दो तीन महीने से।
दो तीन महीने से।
जी।
इंटरेस्ट अपने आप आया या मम्मी ने बोला कि जाके कर लो?
मम्मी ने बोला जाकर कर लो।
कर लो।
अच्छा ठीक है, तो आपका इंटरेस्ट नहीं है, मज़ा नहीं आ रहा करने में?
अच्छा लगता है।
दोस्तों ये थी वो तमाम महिलाएं जिनसे हमने बात की है। आ, एक और माताजी हमारे साथ जुड़ी हैं, हम इनसे जानेंगे कि गांव में जो बांस इस्तेमाल किए जाते हैं किन किन मौक़ों पर इस्तेमाल करते हैं, हमें थोड़ा ब्रीफली बताइए।
बांस ही शादी होता है उसमें डाल लगता है।
जी
छठ माता जी माता बहनों छठ भुगती हैं उसमें लगता है, दौरी लगता है, सूपा लगता है और कथा वार्ता सुनते हैं उसमें भी बांस लगता है, कैन लगता है, यही सामान लगता है बांस में।
जी जी,
कोई भी कोई भी मौका हो उसमें बांस की ज़रूरी है।
कोई भी मौका हो हमारे यहाँ जी
हमेशा सब अच्छा काम करते हैं उसमें लगता है, बुरा काम करते हैं तो भी लगता है लगता है।
तो भी लगता है, बिल्कुल बिल्कुल, मरने तक, बिल्कुल।
जन्म से मरने तक है वो बांस ही बांस लगता है।
ये ये मैं आपसे जानना चाहती थी क्योंकि जन्म कहा जाता है ऐसा कि जन्म से मरण तक जो है, हाँ, यूज़ किया जाता है, इस्तेमाल किया जाता है।
जन्म से मरने तक बांस यूज करना यूज किया जाता है।
ये हमारी भारतीय संस्कृति रही है दोस्तों। अच्छा, आ, इस गांव में इन प्रोडक्ट्स को बनाने के लिए बांस कहाँ से आता है ये भी हमें बताइए।
बांस पहले तो गांव गांव से बगीचे से मिल जाता था, लेकिन अब तो बहुत आसान हो गया कि यहाँ चौराहा चौराहा पर गिर जाता है, इस वहाँ से ले आकर के हम सब बनाते हैं।
अच्छा, तो ये स्पेशली आप लोगों के लिए गिरता है कि मतलब आप लोग यहाँ प्रोडक्ट्स बनाते हैं इसलिए, या फिर वैसे ही?
नहीं नहीं, हम सब फुर्सत से बनाते हैं तब हम सब मंगाते हैं, हमारे लिए नहीं गिरता है।
अच्छा अच्छा।
बहुत दुनिया बहुत ऐसे ऐसे सब्जी सब्जी उब्जी काटते हैं उससे भी मिल लगता है।
सब्जी उब्जी का यूज करते हैं, सब्जी लगाते हैं उसमें झमड़ा उमड़ा मारते हैं।
जी।
और कौन लेके आता है, क्योंकि आप लोग तो महिलाएं हैं, फिर कैसे?
हमारे हस्बैंड जी ले जाते हैं वहाँ पर चिड़ियाघर बेचने, और फिर भी वो ले आते हैं, हम बनाते हैं और सबको सिखाते हैं।
अच्छा, आपके हस्बैंड चिड़ियाघर जाते हैं गोरखपुर में? अच्छा, तो वो तो काफ़ी दूर पड़ जाता होगा क्योंकि ये गांव जो है, मैं भी गोरखपुर से आ रही हूँ, तो गोरखपुर से तो ये गांव काफ़ी दूर है।
तो क्या करें, पेट के लिए बहुत दूर जाना पड़ेगा मैडम जी।
हम्म।
लखनऊ भी चल जाएंगे, सऊदी अरब चल जाएंगे कमाने पेट के लिए। ये तो कम्पिया गोरखपुर में है।
फ़ायदा होता है मतलब यहाँ से उतना दूर तक।
अभी तो देखो सब शुरुआत में किए हैं।
हम्म।
हाँ,
तो कैसे जाते हैं वो, मतलब किस साधन से?
बाइक से बाइक से जाते हैं।
बाइक से जाते हैं।
जी।
और कितना प्रोडक्ट लेकर के जाते होंगे यहाँ से? मतलब क्योंकि ये टूटने का डर भी होता है ना, बहुत नाजुक चीज़ें हैं ये।
ये वाला नहीं टूटेगा, नहीं टूटेगा ना, इसमें पूजा करती हैं औरतें।
अच्छा, टूटेगा नहीं? हाँ हाँ बिल्कुल, ये तो मैंने देखा है। अभी सावन का मौका है और इस तरह की डाल डलिया जो है वो आप देखते होंगे कि किस तरीके से महिलाएं लेकर के जाती हैं। और जैसा कि हमें बताया जा रहा है कि ये काफ़ी मजबूत है, टूटता नहीं है, और इनके जो पतिदेव हैं वो लेकर के जाते हैं। और ये प्रोडक्ट्स जो है वो गोरखपुर में चिड़ियाघर में कहाँ?
चिड़ियाघर में।
चिड़ियाघर में, प्रॉपर चिड़ियाघर में ही।
जी।
अच्छा, वहाँ पर ये प्रोडक्ट्स बेचते हैं। बिक्री होती है ठीक ठाक, लोग पसंद करते हैं?
बहुत पसंद करते हैं, लेकिन बिक्री तनिक कम होता है। <laughs> पसंद तो बहुत अच्छा से होती है।
अभी धीरे धीरे लोग एक्सेप्ट करेंगे।
अभी धीरे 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 अब उसमें बढ़ता जा रहा है।
अच्छा, तो दोस्तों इन स्वदेशी राखियों को इस बार आप भी ज़रूर अपनाएं। ये जो बांस के अलग अलग तरह के प्रोडक्ट्स हैं, मैं आपको दिखा देती हूँ एक बार फिर से। ये जो आ, गुलदस्ता है, ये जो शो पीसेस हैं, इनको आप अपने घरों में सजा सकते हैं और बांस के सामानों को अपने घरों में ले आकर के हमारी भारतीय संस्कृति को वापस से जिंदा कर सकते हैं। दोस्तों मैं एक चीज़ और आपको बताना चाहूँगी, अभी कुछ दिनों पहले ही हमने एक रिपोर्ट की थी। वो रिपोर्ट भी हमने बांस को ही लेकर के की थी, क्योंकि जो बांसफोर समुदाय है वो काफ़ी ज़्यादा परेशान था। बांस के जो सामान होते हैं वो बिकते नहीं हैं, या ये कहिए कि सिर्फ शादी ब्याह का जब वक्त आता है उस समय ही बिकते हैं। तो ऐसे में वो समुदाय काफ़ी परेशान था, उनके जीवन यापन के लिए भी जो है वो उन्हें आ, इतने पैसे नहीं मिल पा रहे थे कि वो अपना जीवन यापन भी कर सकें। हमने इसको लेकर के एक रिपोर्ट भी बनाई थी दोस्तों, और हम ये कह सकते हैं, माना जा सकता है कि ये उस रिपोर्ट का ही असर है कि आज जो है वो हमारे गोरखपुर में जो है वो बांस के सामान बनाए जा रहे हैं, अलग अलग तरह के प्रोडक्ट्स बनाए जा रहे हैं और इन प्रोडक्ट्स को अब मार्केट में भी लॉन्च किया जा रहा है, जो कि लोग अब धीरे धीरे पसंद करने लगे हैं, उन्हें अपने घरों में भी जगह देने लगे हैं और इस तरह से हमारी भारतीय संस्कृति भी आगे बढ़ रही है। तो अगर आपको हमारी वो रिपोर्ट देखनी हो तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जा सकते हैं, वहाँ पर हमने लिंक भी डाल रखा है, आप देख सकते हैं उस रिपोर्ट को भी। और अगर आपको हमारी ये स्टोरी पसंद आई तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और ऐसी कहानियों को देखने के लिए हमारे साथ जुड़े रहें, ग्रामीण न्यूज़ को सब्सक्राइब करें।